कॉंग्रिस निता राहूल गांधी ने बच्पन में अपनी मा सोनिया गांधी से पूछा था कि क्या वो देखने में सुन्दर है जवाब मिला नहीं तुम ठीक ठाक हो ये बात खुद राहूल गांधी ने भारत जोड़ो यात्रा के दौरान दिये एक इंटर्व्यू में कही एक यूट्यूब चैनल को दिये इंटर्व्यू के दौरान राहूल गांधी ने बताया जब मैं बच्चा था तो एक बार अपनी मा सोनिया गांधी से पूछा कि क्या मैं सुन्दर हूँ इस पर मेरी मा ने मुझे देखा और फिर कहा नहीं ठीक ठाक हो तब से मेरे दिमाग में ये बैठ गया है कि मैं औसत दिखता हूँ जब उनसे पूछा गया कि क्या ये मन गडंत कहानी है तो उन्होंने बताया नहीं मेरी मा ऐसी हैं वे तुरंत आइना दिखा देती हैं मेरे पिता भी ऐसे ही थे मेरा पूरा परिवार ऐसा है किसी बात को बढ़ा चड़ा कर नहीं कहते हैं यदि आप कुछ कहते हैं तो वे मुद्दो पर बात की भगवान में आस्था के बारे में पूछे जाने पर उन्होंने कहा यदि आप दार्शनिक पक्ष पर जानना चाहते हैं तो मैं कहना चाहता हूँ कि भगवान शिव एक अच्छा विचार हैं हमारे सिस्टम में शिव की अवधारना को समझना बहुत श जूते भेशते हैं सवाल पूछा गया कि इनमें से कोई बीजेपी वाला भी है क्या तो उन्होंने कहा कि वो तो सिरफ जूते फेंकते हैं